नमस्ते छात्रों, आज हम कक्षा आठवीं की जो किताब है, वसंत भाग तीन, इस किताब में जो चौथा पाठ है, वह कविता है और उस कविता का नाम है दीवानों की हस्ती। आज हम इस कविता के क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं। तो इस कविता में जो क्वेश्चन है वो कविता से कविता से आगे इसी प्रकार दिए गए हैं। इसमें कविता से में तीन क्वेश्चन है। उसमें पहला है, कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आँसू बनकर बह जाना क्यों कहा है? तो पहला क्वेश्चन क्या है छात्रों? कवि ने अपने आने को उल्लास मतलब खुशी और जाने को आँसू बनकर बह जाना क्यों कहा है? तो कविता देखते समय हमने देखा था कि कवि यानी कि जो दीवाने लोग होते हैं, ये जहाँ चले जाते हैं वहाँ क्या लेकर जाते हैं? खुशियाँ लेकर जाते हैं, प्रसन्नता लेकर जाते हैं, यानी कि वहाँ का माहौल खुशी से भर देते हैं। और जब ये दीवाने लोग वहाँ से विदा लेते हैं, वहाँ से चलने के लिए निकलते हैं, तो वहाँ के लोगों के आँखों में क्या आने लगते हैं? आँसू आने लगते हैं। तो इसी प्रकार, इसी कारण कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आँसू बनकर बह जाना ऐसे कहा है। इसी प्रकार का आंसर हमें यहाँ लिखना चाहिए। तो देखो छात्रों, यहाँ मैंने लिखा है, कवि ने अपने आने को उल्लास इसलिए कहा, कहता है क्योंकि जहाँ भी वह जाता है मस्ती का आलम लेकर जाता है, वहाँ लोगों के मन प्रसन्न हो जाते हैं। पर जब वह उस स्थान छोड़कर आगे जाता है तब उसे तथा वहाँ के लोगों को दुख होता है। विदाई के क्षणों में उसकी आँखों से आँसू बह निकलते हैं। तो इसी प्रकार कवि क्या कहता है कि उन्हें इसी प्रकार महसूस होता है। दूसरा क्वेश्चन है, भिखमंगों की दुनिया में बेरोक प्यार लुटाने वाला कवि ऐसा क्यों कहता है कि वह अपने हृदय पर असफलता का एक निशान बाहर की तरह लेकर जा रहा है? क्या वह निराश है या प्रसन्न?
तो कविता देखते समय हमने देखा था कि कवि ने जो पांचवा पद है उसमें कहा था कि यह दुनिया कैसी है? भिखमंगों की दुनिया है। यानी कि यहाँ के लोग हमेशा भगवान से प्रार्थना करते हैं और कुछ न कुछ मांगने की कोशिश करते हैं। और इस भिखमंगी की दुनिया में ऐसे कुछ लोग होते हैं जो क्या करते हैं, अपने पास जो कुछ भी है वो दूसरों को देने की कोशिश करते हैं। और वो लोग दीवाने लोग होते हैं। वो प्यार, खुशी जो कुछ है वो दूसरों को देने की कोशिश करते हैं। लेकिन ऐसे लोगों को ये जो दुनिया है वो क्या कर, क्या मानती है? असफल मानती है। क्यों? क्योंकि वो संसार में नहीं रहते, सांसारिक विषयों में वो उलझे नहीं रहते। और दुनिया सांसारिक विषयों में क्या होती है? उलझी रहती है। और इसी कारण ये जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं? असफलता का जो निशान है अपने हृदय पर बोझ या भार की तरह लेकर जा रहे होते हैं। और इसी कारण ये जो लोग होते हैं ये मानते। तो इसी प्रकार आंसर इस क्वेश्चन का लिखना चाहिए। देखो यहाँ मैंने लिखा है, यहाँ भिखमंगों की दुनिया से कवि का आशय है कि यह दुनिया केवल लेना जानती है, देना नहीं। कवि ने भी इस दुनिया को प्यार दिया, पर इस, इसके बदले में उसे वह प्यार नहीं मिला जिसकी वह आशा करता है। कवि निराश है, वह समझता है कि प्यार और खुशियाँ लोगों के जीवन में भरने में असफल रहा। दुनिया अभी भी सांसारिक विषयों में उलझी हुई है। तो इसी प्रकार का आंसर हमें वहाँ लिखना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन है, कविता में से या कविता में ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी? तो आपको इस कविता में कौन सी बात अच्छी लगी ये आपको क्या करना है, यहाँ लिखना है। जैसे कि इस कविता से मुझे ये बात अच्छी लगी कि कवि ने जीवन के प्रति जो दृष्टिकोण रखा है वो कैसा है, अच्छा है। और इस दृष्टिकोण से हमें क्या करना चाहिए, जीवन बिताना चाहिए। तो ये दृष्टिकोण मुझे अच्छा लगा। या और लिख सकते हैं कि कवि ने हमें सुख और दुख को एक समान मानने को कहा है, एक जैसा मानने को कहा है, जो हमारे सामने आता है उसे के साथ चलना चाहिए सिखाया है, या दोनों परिस्थितियों का सामना करना चाहिए ये बताए। यानी कि आपको कौन सी बात अच्छी लगी वो यहाँ क्या करनी चाहिए, लिखनी चाहिए। देखो यहाँ कविता में कवि का जीवन के प्रति दृष्टिकोण अच्छा लगा। कवि कहते हैं कि हम सबके सुख दुख एक है तथा हमें एक साथ ही इन सुख दुख दुखों को भोगना पड़ता है। हमें दोनों परिस्थितियों का सामना समान भाव से करना चाहिए। ऐसे दृष्टिकोण रखने वाला व्यक्ति ही सुखी रह सकता है। तो इसी प्रकार इसका क्या करना चाहिए? आंसर लिखना चाहिए। अभी ये जो क्वेश्चन है, ये हम मुझसे मैंने फिर एक लिखा है, क्योंकि ये क्या है? कविता से आगे का क्वेश्चन दिया गया है। जीवन में मस्ती होनी चाहिए, लेकिन कब मस्ती हानिकारक हो सकती है, सहपाठियों के बीच चर्चा कीजिए, है ना? हम देखते हैं कि हम क्या करते हैं, हमेशा मस्ती करते रहते हैं, लेकिन कभी-कभी ये मस्ती कैसी होती है, हुँ? हमें नुकसान भी पहुंचा सकती है। यानी कि जीवन में मस्ती करनी चाहिए, मौज मस्ती करनी चाहिए, लेकिन उस मौज मस्ती से कोई नुकसान न हो, ये भी ध्यान में रखना चाहिए, इसी की ओर ध्यान देना चाहिए। यदि मौज मस्ती से हमें कुछ फ़ायदा होता है तो हमें वो मौज मस्ती करनी चाहिए। यदि उससे कोई नुकसान हो रहा है, हमारी कुछ हानि हो रही है, तो वो मौज मस्ती नहीं करनी चाहिए। जैसे कि हमारे घर में पंछी आते हैं और वो पंछी क्या करते हैं, अपने अंडे दे देते हैं। तो हमारे मन में उत्सुकता होती है कि वो अंडे कितने होंगे, कैसे होंगे, किस कलर के होंगे, उसमें से पंछी कैसे बाहर आएंगे। और हम क्या करते हैं, उसकी देखभाल करने के लिए उन अंडों को छूते हैं। जब हम उन अंडों को छूते हैं तो पंछी क्या करते हैं, उन अंडों को अपनाते नहीं है, उन्हें तोड़ देते हैं। तो इस, इस, इस ये मस्ती कैसी हो गई, तो नुकसान भरी हो गई, यानी कि इससे क्या हुआ, नुकसान हुआ। तो इसी प्रकार की मस्ती, मौज मस्ती नहीं करनी चाहिए। तो इसी प्रकार का आंसर हमें यहाँ लिखना चाहिए। देखो यहाँ, अगर मस्ती से हम हमको और दूसरों को कुछ भी थोड़ा बहुत फायदा हो रहा है, कुछ अच्छा मिल रहा है, तो मस्ती होनी चाहिए। परंतु जब मस्ती से केवल नुकसान है तो मस्ती हानिकारक है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। तो इसी प्रकार इसका आंसर लिखना चाहिए। उसके आगे है भाषा की बात। संतुष्ट के लिए कवि ने छक कर, जी भर कर और खुलकर जैसे शब्दों का क्या किया है, प्रयोग किया है। इसी भाव को व्यक्त कराने वाले कुछ और शब्द सोचकर लिखिए, जैसे कि हंसकर, गाकर। तो और आप शब्द इसके लिए लिख सकते हैं, जैसे कि खींचकर, पीकर, मुस्कुराकर, देकर, मस्त होकर, ऐसे कुछ शब्द आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपके पेज नंबर 22 यानी कि 22 पर अनुमान और कल्पना दिया गया है। तो एक पंक्ति में जैसे हम क्या करते हैं, अनुमान और कल्पना ये दिया गया है। हम यहाँ देखेंगे, अनुमान और कल्पना, ये जो दीवानों की हस्ती इस में दिया गया है, अनुमान और कल्पना। ये देखो, एक पंक्ति में कवि ने यह कहकर अपने अस्तित्व को नकारा है कि हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले। दूसरी पंक्ति में उसने यह कहकर अपने अस्तित्व को महत्व दिया है कि मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। यह फका मस्ती का उदाहरण है। फका मस्ती का उदाहरण है। अभी अभाव में भी खुश खुश रहना फका मस्ती कही जाती है। कविता में इस प्रकार की अन्य पंक्तियाँ भी है, इन्हें ध्यानपूर्वक पढ़िए और अनुमान लगाइए कि कविता में परस्पर विरोधी बातें क्यों की गई है है ना। ये जो दो पंक्तियाँ है है ना, ये दो पंक्तियाँ कैसी है, परस्पर विरोधी बातें करती है, जैसे कि हम कविता में देखते हैं। जो पहली पंक्तियाँ है कौन सी, जैसे देखो, आए बनकर उल्लास अभी आंसू बनकर बह चले। कौन सी पंक्तियाँ है? आए बनकर उल्लास अभी आंसू बनकर बह चले। यानी कि ये जो दो पंक्तियाँ है, ये दो पंक्तियाँ कैसी है? परस्पर विरोधी है, फका मस्ती है। इसे क्या कहते हैं? फका मस्ती कहते हैं। यानी कि पहली पंक्ति में क्या कहते हैं कि आए बनकर उल्लास मतलब खुशी बनकर आते हैं, है ना, और जब जाते तो आंखों में आंसू आते हैं, यानी कि खुशी और रोना, है ना, ये दोनों परस्पर विरोधी पंक्तियां है, यानी कि खुश रहना और रोना, ये दो बातें इस पंक्तियों में बताई गई है। दूसरा देखो, जैसे कि आगे है ना, हम हम भीख मंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, है ना। कवि ने इस दुनिया को क्या माना है? भीख मंगों की दुनिया माना है। और इस भीख मंगों की दुनिया में कवि क्या करता है? प्यार लुटाकर चलता है, मतलब कवि प्यार देकर जाता है, वो अपने साथ कुछ लेकर जाता है क्या? नहीं। यानी कि एक तरफ कवि ने दुनिया को भीख मंगा कहा है, लेकिन खुद जो कवि है वो कुछ भी लेकर नहीं जाता है, यानी कि वो भीख मंगों की दुनिया में नहीं रहता है। तो इसी प्रकार ये जो दो पंक्तियाँ है, ये दो पंक्ति यहाँ क्या करती है? परस्पर विरोध दिखाती है। अगली दो पंक्तियाँ है, हम स्वयं बंधे थे स्वयं, हम अपने बंधन तोड़ चले। अब ये भी देखो कि ऊपर की पंक्ति में क्या है कि यहाँ कवि कहता है कि हमने बंधन स्वयं बनाए थे, है ना, हाँ, स्वयं बंधन बनाए थे और उसी स्वयं बंधन को क्या किया फिर मैंने ही तोड़ा है, यानी कि खुद बनाते हैं और खुद तोड़ते भी है। ये परस्पर कैसे है? विरोधी पंक्तियां है। तो इसी प्रकार कविता में ये फाका मस्ती दी गई है और इन पंक्तियों के द्वारा आपको वो दिखाई देती है। तो इसी प्रकार जो चौथा पाठ है या कविता है, उसके क्वेश्चन आंसर हमें यहाँ लिखने होंगे। आपको कोई आशंका हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप भेज सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।